हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। देखिए, हम UPP HEAD OPERATOR की साइंस की क्लासेस कर रहे हैं और जैसा आपको पता है हमने तीन चार टॉपिक जनरल साइंस के कंप्लीट कर लिए हैं। ठीक, तो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप वीडियो पर पहली बार आए हैं, चैनल पर पहली बार पहली बार विजिट किया है आपने, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पर आपको UPP HEAD OPERATOR से रिलेटेड सारी एग्ज़ाम का मटेरियल मिलेगा। हिंदी, ज्योग्राफी और साइंस के टॉपिक हम कर रहे हैं। हिंदी की मैंने एक वीडियो डाली थी तत्सम तद्भव की, टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस थे उसमें, आप उसे भी देख सकते हैं। चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर UPP HEAD OPERATOR के नाम से प्लेलिस्ट है। और दूसरी बात ये कि अगर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से नहीं जुड़े हुए हैं तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप उस पर विजिट करके टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन कर सकते हैं। तो आज का स्टार्ट करने से पहले मैं छोटा सा रिवीजन करवा देता हूँ कि पिछली क्लास में हमने क्या किया था। पिछली क्लास में हमने Work Energy Power स्टार्ट किया था, यानी कार्य, ऊर्जा और शक्ति। वर्क के बारे में जाना था और वर्क अगर फोर्स किसी एंगल पे लग रहा है तो उसके बारे में हमने डिस्कस किया था। फिर हमने टाइप्स ऑफ वर्क पढ़े, जिसमें हमने positive work, negative work, zero work पढ़ा। उनके छोटे से डायग्राम के थ्रू हमने सारी चीज़ें समझी। फिर इसके बाद हमने कंजर्वेटिव और नॉन कंजर्वेटिव फोर्सेस यानी संरक्षी और असंरक्षी बल के बारे में पढ़ा। ठीक, फिर हमने पावर स्टार्ट किया। फिर हमने पावर के बारे में डिस्कस किया था, उसकी पावर का फॉर्मूला और पावर की यूनिट देखी थी, मशीन पावर की यूनिट देखी। फिर एनर्जी, एनर्जी की यूनिट वगैरह देखी। फिर फॉर्म ऑफ एनर्जी के बारे में बात करी, heat energy, electrical energy, chemical energy, sound energy, ये सारी चीज़ें। फिर हमने जो अच्छा खासा ये काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी के कई सारे एग्जाम्पल के साथ हमने ये चीज़ें भी पढ़ी कि फॉर्मूला क्या होता है, किस तरीके से आया, वो सारी चीज़ें। और लास्ट टॉपिक जो हमने उस दिन किया था, law of conservation of energy यानी ऊर्जा संरक्षण का नियम के बारे में पढ़ा था, और परिवर्तन यानी ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ एनर्जी। ठीक, तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं sources of energy. Sources of energy, ऊर्जा के स्रोत। देखिए, जैसे नाम से ही पता चल रहा है, इसके अंदर हम पढ़ेंगे कि जो एनर्जी होती है यानी ऊर्जा होती है वो हमें कहाँ से मिलती है, यानी कि उसके सोर्सेज क्या हैं, स्रोत क्या हैं, तो उसी सब के बारे में इसके अंदर डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो इसको हमने दो पार्ट्स में डिवाइड किया है। पहला है रिन्यूएबल सोर्सेज और दूसरा है हमारा नॉन रिन्यूएबल सोर्सेज, यानी नवीकरणीय स्रोत और अनवीनी अनवीकरणीय स्रोत। ठीक है, देखिए रिन्यूएबल में हम बात करते हैं, यानी नवीकरणीय की अगर हम बात करें तो इसके अंदर वो एनर्जी होती हैं या वो एनर्जी के रिसोर्सेज होते हैं जो नेचर, जो हमें नेचर से मिले हैं और हम उसे एज इट इज़ यूज़ करते हैं, और वो एनर्जी ऐसी है कि वो कभी भी ख़त्म नहीं होगी, यानी हम उसे बार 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 इस्तेमाल करते रहेंगे, वो कभी ख़त्म नहीं हो सकती। वो जब से अर्थ बनी है और जब तक अर्थ रहेगी ये हमारे रिसोर्सेज चलते रहेंगे, ये कभी ख़त्म नहीं होंगे। इसको हम बार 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 यूज़ करते रहते हैं, इन पर कोई भी असर नहीं पड़ता और ये हमेशा रहेंगे। ठीक, अब आप इसमें एग्जाम्पल देखिए कि कौन कौन से होंगे। भाई जैसे हमारा सन है, ठीक, सन से हम सोलर एनर्जी लेते हैं। अब आप ये बताइए, ये सन है, जैसे आपका सन है तो सन से क्या है कि हम सन की हीट एनर्जी और सन की जो लाइट एनर्जी है उसे हम यूज़ कर लेते हैं, तो उसे हम बोलते हैं सोलर पावर। उससे हम जो है बिजली बना सकते हैं। सोलर कुकर आप देखते होंगे, आपने पढ़ा भी होगा आज से पहले सोलर कुकर। आजकल तो सोलर के व्हीकल भी आने लगे, जिनके जो गाड़ियाँ होती हैं ईवी इलेक्ट्रिकल व्हीकल जो होते हैं, उनकी जो छत होती है उन पर सोलर पैनल लगा दिया जाता है, जिससे वो चार्ज भी होती रहती हैं, चलती भी रहती हैं। एक दो प्रयोग किए गए थे। तो बहरहाल बात मुद्दा वो नहीं है, बात यह है कि जैसे सन है, सन से हम सोलर एनर्जी लेते हैं, ठीक, हीट और लाइट के फॉर्म में, तो ये एक रिन्यूएबल सोर्सेज है, यानी कि ये कभी ख़त्म ही नहीं होगा। जब तक सूरज रहेगा तब तक आप इससे एनर्जी लेते रहेंगे। ठीक, दूसरी आपकी हो गई जैसे विंड एनर्जी, हवा जैसे हो गई जैसे, तो विंड एनर्जी है। तो जब तक जब तक पृथ्वी अपने एक्सिस पे घूमती रहेगी तब तक आपका विंड एनर्जी मिलता रहेगा, यानी तब तक हवा चलती रहेगी और उस हवा से हम विंड एनर्जी की फॉर्म में से में इलेक्ट्रिसिटी और बाकी कई सारी चीज़ें हैं, चक्कियाँ होती हैं, जो गेहूँ पीसने वाली चक्कियाँ होती हैं, और हम उससे इलेक्ट्रिकल एनर्जी भी लेते हैं। तो इस तरीके से ये भी एक रिन्यूएबल रिसोर्सेज है, सोर्सेज मतलब। ठीक, हाइड्रो एनर्जी, हाइड्रो एनर्जी है जैसे, यानी पानी से, भाई नदियाँ हैं, सालों से बहती आई हैं, सालों तक बहती रहेंगी। हालांकि अभी हम उसे इग्नोर करेंगे, कुछ नदियां हैं सूख गई हैं जो, लेकिन हम एक बड़े अमाउंट में देखते हैं। जैसे गंगा नदी है, कई सालों से, हज़ारों सालों से बहती आई है और हज़ारों सालों तक बहती रहेगी। तो इसलिए वो एक तरीके से हाइड्रो एनर्जी, यानी जो पानी से एनर्जी लेते हैं। ओशियंस है जैसे सागर, जो महासागर होते हैं, अब वो भी कई सालों से, हज़ारों सालों से, हज़ारों सालों तक वो रहने वाले हैं। तो यानी वो एक तरीके की हाइड्रो एनर्जी है। जैसे टाइडल एनर्जी हो गई, जिसे हम बोलते हैं टाइडल एनर्जी, ज्वार भाटा से जो हम एनर्जी लेते हैं, ओशियन थर्मल एनर्जी, इस तरीके की एनर्जी, यानी कि कुल मिला के रिन्यूएबल सोर्स, नवीकरणीय सोर्सेज वो हैं जो कभी ख़त्म नहीं होंगे और हम उनसे बार बार यूज़ करते रहेंगे। ठीक, ये हमें जो नेचर से मिलते हैं इनका कभी ख़त्म नहीं हो सकता। ठीक, रिन्यूएबल तो हमने ये बात थी। अब नॉन रिन्यूएबल होते हैं जो कि एक तरीके से नेचर में प्रेजेंट है काफ़ी समय से और हम इसे धीरे धीरे रिप्लेस कर रहे हैं, यानी कि यूज़ कर रहे हैं, मतलब धीरे धीरे यूज़ कर रहे हैं। जैसे कि कोल है, लिमिटेड अमाउंट में है, एक दिन ऐसा आएगा, बल्कि एक दिन क्या आएगा, बल्कि आप देखते हुए होंगे कुछ माइंस या खदान ऐसी है जहाँ पर कोयला ख़त्म हो गया है। तो यानी कि ये लिमिटेड स्टॉक है एक तरीके से, आप ये समझिए कि एक दिन ऐसा भी आएगा कि कोयला बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। शायद जर्मनी है या शायद मैं ध्यान नहीं है कौन सा कंट्री है, उसने अपने जितने भी कोल माइंस थी उनको सबको बंद कर दिया है कि अब हम और कोल नहीं निकालेंगे, अब हम पूरी तरीके से सोलर एनर्जी पर डिपेंड होंगे। ठीक है, तो कोल है जैसे, दूसरा पेट्रोलियम है। भाई पेट्रोलियम में लिमिटेड था, धीरे धीरे जो तेल के कुएं थे, ऑयल वेल्स थे, वो धीरे धीरे सूखते जा रहे हैं, कम ख़त्म होते जा रहे हैं। यूएई जैसे जितने भी ये गल्फ नेशन वगैरह हैं, इन्होंने भी ये चेतावनी दी थी कि धीरे धीरे हम उनके कुएं भी खाली होते जा रहे हैं, इसलिए हम जो है अपनी जो ज़रूरतें हैं वो पेट्रोल से धीरे धीरे शिफ्ट कर रहे हैं इलेक्ट्रिक पे। और इलेक्ट्रिक का तो सोलर एनर्जी आप देखते हैं, गवर्नमेंट भी और बाकी देश भी जो है सोलर एनर्जी पर बहुत ज़्यादा अच्छे अमाउंट में खर्च कर रहे हैं, क्योंकि उन्हें पता है धीरे धीरे ये चीज़ें एक दिन ख़त्म हो जाएंगी, लेकिन लोगों की ज़रूरतें तो हमेशा रहने वाली हैं। तो इसलिए वो जो अपनी डिपेंडेंस है वो धीरे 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 शिफ्ट कर रहे हैं। इसलिए ईवी को प्रमोट किया जा रहा है, क्योंकि पेट्रोल एक तो महंगा भी काफ़ी ज़्यादा हो गया है और दूसरा ये लिमिटेड है, धीरे धीरे ख़त्म होता जा रहा है। कोल है, धीरे धीरे ख़त्म होता जा रहा है। अभी आपने पीछे देखा होगा, शायद पिछले साल की बात है कि दिल्ली में कोल ख़त्म हो गया था, काफ़ी हाहाकार रहा कि अब जो है डार्क में रहेगा दिल्ली चौबीस घंटे अड़तालीस घंटे, ऐसी न्यूज़ आई थी। तो इसका मतलब क्या था कि कोल जो है लिमिटेड है, एक दिन धीरे धीरे ये भी ख़त्म हो जाएगा। ठीक, तो यानी कि नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज वो हैं जो कुदरत ने यानी नेचर ने हमें दिए और धीरे धीरे लिमिटेड हैं, यानी धीरे धीरे ख़त्म हो रहे हैं। ठीक है, रिन्यूएबल रिसोर्सेज वो हैं जिन्हें हम हमेशा यूज़ करते रहेंगे। ठीक, चलिए उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आ गया होगा, अच्छा लग रहा है, अगर कुछ समझ में आ रहा है आपको तो प्लीज़ लाइक करते चलिए।
नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट फ्यूल की, यानी ईंधन। इसमें देखिए समझाना कुछ नहीं है, पता होगा आपको। ये भी एक तरीके की सोर्स है एनर्जी का, यानी स्रोत है। जैसे हमारा आपका हो गया एलपीजी हो गया, पीएनजी भी है एक, सीएनजी, बायोगैस भी एक, अब जैसे आपका एक तरीके से। तो ये जिस तरीके के जो हैं, मतलब कोयला भी एक ईंधन है, ठीक, पेट्रोल भी एक ईंधन है। तो इस तरीके के जो चीज़ें हैं जिससे हम एनर्जी ले सकते हैं और उस एनर्जी को हम अपने हिसाब से कन्वर्ट करके इस्तेमाल करते हैं, उस चीज़ को फ्यूल बोलते हैं। यानी कि जिससे एक ऐसा सब्सटेंस या कोई भी एक ऐसी चीज़ जिससे हम एनर्जी लेते हैं उसे हम फ्यूल बोलते हैं। अब फ्यूल आप जो है पेट्रोल को भी बोलते हो, ठीक, फ्यूल आप कोल को भी बोलते हो, फ्यूल आप सीएनजी को भी बोलते हो। यानी इस, इसका मतलब ये हुआ कि जिस चीज़ से हम अब एनर्जी ले रह, ले रहे हैं या कन्वर्ट कर रहे हैं अपने हिसाब से, उस चीज़ को हम फ्यूल बोलते हैं। ठीक है, चलिए ये फ्यूल था, इसके बारे में इतना ही बहुत है कि फ्यूल होता क्या है। ये टॉपिक था, आगे टॉपिक है मतलब इस चैप्टर में एक छोटा सा, तो मैंने बता दिया। अब जैसे इसमें एक चीज़ ये भी आ जाती है कि एक गुड फ्यूल या फिर एक आइडियल फ्यूल क्या होता है, यानी कि अच्छा ईंधन क्या होता है। तो देखिए उसकी हाई कैलोरीफिक वैल्यू होनी चाहिए, यानी हाई हीट वैल्यू होनी चाहिए, यानी एक तरीके से जो अगर हम उसे जलाते हैं या यूज़ करते हैं उससे ज़्यादा से ज़्यादा हम हीट ले सकें और ज़्यादा से ज़्यादा उससे एनर्जी ले सकें। ठीक है, उसका इग्निशन अच्छा होना चाहिए। इग्निशन का मतलब है ऐसा नहीं होना चाहिए जैसे कि आ, कोई हमने मान लीजिए फॉर एग्जांपल लकड़ी जलाई, तो हमने लकड़ी मान लीजिए एक फिट की लकड़ी या सौ ग्राम या दो सौ ग्राम लकड़ी ली, उसमें से मात्र वो आधी ही जली, तो इसका मतलब एक अच्छा फ्यूल नहीं है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें होती हैं, इसमें ऐसा कुछ समझाने का नहीं है। अब हम बात कर लेते हैं <clears throat> conventional sources of energy. Conventional sources of energy यानी कि पारंपरिक पारंपरिक स्रोत। ठीक है, अब देखिए जैसे ये नाम से पता आपको पता, पता चल रहा होगा कि पारंपरिक स्रोत क्या है या फिर कन्वेंशनल सोर्स क्या है। ठीक है, जैसे आपका मैं एग्जांपल से बताऊं तो जैसे आपका फॉसिल फ्यूल हो गया, जो फॉसिल फ्यूल्स होते हैं यानी कि हिंदी में बोलते हैं जीवाश्म, जीवाश्म फ्यूल यानी ईंधन। तो ये हमारे एक पारंपरिक स्रोत है। अब मैं बताता हूँ कि पारंपरिक स्रोत होते क्या हैं, जिसे फॉसिल फ्यूल या जिसे बोलते हैं जीवाश्म फ्यूल, <clears throat> जीवाश्म ईंधन। देखिए, कन्वेंशनल सोर्सेज ऑफ एनर्जी वो सोर्सेज हैं जिन्हें हम, आप इन्हें उसी की तरह देख सकते हैं जैसे अभी हमने पीछे पढ़े थे रिन्यूएबल, नॉन रिन्यूएबल। इसी तरीके से समझिए कि कन्वेंशनल सोर्सेज वो हैं एक तरीके से जो हम कई सालों से, मतलब बहुत टाइम से इस्तेमाल करते आ रहे हैं, हज़ारों साल पहले भी इस्तेमाल होते थे। और नॉन कन्वेंशनल वो होते हैं जिन्हें हमने अभी हाल ही में, हाल ही का मतलब ये नहीं एक दो साल, सौ, डेढ़ सौ, दो सौ साल से हमने डिस्कवर किया उनका यूसेज, तो उन्हें हम नॉन कन्वेंशनल बोलते हैं। कन्वेंशनल में आप एक तरीके से समझिए कि ये लिमिटेड होते हैं, जैसे हमने हमने अभी नॉन रिन्यूएबल सोर्सेज पढ़े थे, ठीक उसी तरीके होता है कि कन्वेंशनल जो होते हैं ये लिमिटेड होते हैं। जिसे जैसे आपका ये फॉसिल फ्यूल हो गया, फॉसिल फ्यूल वो होता है जैसे कि आपका जो ज़मीन में दबी हुए कई सौ साल पैर पुराने जो जंग वो हुआ करते थे, लकड़ी हुआ करती थी या कोयले हुआ करते थे या होते हैं, उन्हें हम फॉसिल फ्यूल बोलते हैं, जिन्हें हम निकाल के एज आ कोल यानी कोयले के फॉर्म में इस्तेमाल करते हैं। ठीक, तो फॉसिल फ्यूल वो होते हैं, यानी कि ये समझिए कि कोयला भी एक जैसा एक फॉसिल फ्यूल है, यानी हम कोयले को जो है बहुत समय से, बहुत कई सौ सालों से इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन एक समय पर आकर उसका स्टॉक लिमिटेड है, वो हम एक लिमिटेड टाइम पर ही इस्तेमाल कर पाएंगे, उसके बाद उसका भी स्टॉक ख़त्म एक तरीके से। ठीक है, फॉसिल फ्यूल भी आप वही समझिए। दूसरा आता है हमारा thermal thermal power plant. Thermal power plant एक वो होता है जो अर्थ की एनर्जी होती है, यानी अर्थ की एनर्जी मतलब अर्थ की हीट एनर्जी जो होती है वो हम अर्थ में से निकाल, जो अर्थ की खुद की होती है, जैसे लेयर होती है अर्थ की, मान लीजिए जैसे लेयर होती है, तो दो लेयर्स के बीच में हीट एनर्जी होती है। उस हीट एनर्जी को हम टरबाइन पर डालते हैं, जिससे टरबाइन घूमती है और उससे हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी लेते हैं। यानी थर्मल पावर प्लांट में हीट एनर्जी को हम इलेक्ट्रिक में कन्वर्ट करते हैं। ये तो हो गया ये। तो ये भी एक तरीके से ये समझिए कि आप एक लंबे टाइम के पीरियड के लिए देखिए थर्मल पावर प्लांट, यानी जब तक जो पृथ्वी की लेयर है एक टाइम पे आकर उसमें जैसे जिस तरीके से हम उसका यूज़ कर रहे हैं, एक टाइम पर आकर उसकी जो हीट होती है वो धीरे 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 कम होती चली जाती है। ठीक, जैसे आपने पढ़े होंगे गीज़र्स, वाटर गीज़र्स बोलते हैं, बाथरूम वाले गीज़र्स नहीं, नेचुरल वाटर गीज़र जो बोलते हैं। आप देखते हैं कि कई जो पहले हुआ करते काफ़ी ज़्यादा हुआ हुआ करते थे। फिर धीरे धीरे जब हमने उनका यूसेज इस्तेमाल शुरू कर दिया तो उनका क्या हुआ, उनकी जो धीरे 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 वो कम होने लगे। जैसे आप ये समझिए, एक तो होता है डायरेक्ट थर्मल, जियो थर्मल बोलते हैं, एक होता है जिसमें कोयला जलाते हैं, ठीक, जिसमें हम बहुत ही बड़े स्केल पर हम कोयला इंपोर्ट करते, मतलब ज़मीन से निकालते हैं। आपने ट्रेन से देखी होंगी, बड़ी बड़ी ट्रेन जाती हैं, पूरी मालगाड़ी, वो सब थर्मल पावर प्लांट पे ही जाती हैं। तो हम कोयलों के बहुत बड़े अमाउंट में हीट करते हैं, जलाते हैं, जिससे स्टीम निकलती है। बड़े बड़े बॉयलर्स होते हैं, उनसे स्टीम निकलती है और स्टीम की एनर्जी को हम जो है टरबाइन पर डालते हैं। उस स्टीम की एनर्जी जब प्रेशर के साथ टरबाइन पर पड़ती है तो टरबाइन घूमती है और इलेक्ट्रिकल एनर्जी बनती है। नेक्स्ट आता है अपना हाइड्रो पावर प्लांट। ये आपने शायद आपने कुछ लोगों ने विजिट भी किया होगा। ये इसे हम एक तरीके से डैम बोलते हैं जिसे, ठीक। इसमें क्या होता है, इसमें हम दो हिल्स के बीच में, जैसे दो हिल्स मान लीजिए, इन दो हिल्स के बीच में नदी होती है, उस नदी को हम रोकते हैं एक बड़ी सी दीवार बना के। वो दीवार ऐसी नहीं होती है, वो अलग मैं एक सिंपल बता रहा हूँ आपको, जिसकी वजह से पीछे एक लार्ज अमाउंट में पानी इकट्ठा हो जाता है और फिर उस पानी को हम एक प्रेशर के साथ टरबाइंस पे डालते हैं। छोटे छोटे गेट होते हैं उसके अंदर, वो गेट खोलते हैं बारी बारी से और टरबाइन घूमती है। जब वो टरबाइन घूमती है उससे हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी बनते हैं, ठीक। तो इसे हम बोलते हैं हाइड्रो पावर प्लांट। देखिए घूम फिर के जो आपने देखा होगा, चाहे फॉसिल फ्यूल हो, थर्मल पावर प्लांट हो या जियो थर्मल पावर प्लांट रहा हो, हाइड्रो पावर प्लांट है, घूम फिर के हम टरबाइन को ही घुमाते हैं। तो इसका मतलब टरबाइन क्या करती है, टरबाइन जो है मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करती है, ठीक है। चलिए अब कन्वेंशनल को हमने एक नया रूप दे दिया है, यानी हम इसमें हमने कुछ अपने हिसाब से चीज़ों को मोल्ड करके, जो मतलब टेक्नोलॉजी यूज़ करके हमने नई फॉर्म बना ली, जैसे जिसे हम बोलते हैं, जैसे बायोमास है। इसमें हम क्या है कि गाय के गोबर, गाय भैंस के जो गोबर होता है और जो थोड़ा बहुत खाद होता है आदमियों का, उसको हम बायोमास बोलते हैं, जिससे हम बायो एनर्जी भी बना रहे हैं, जैसे बायो गोबर गैस प्लांट होते हैं, वो सारी चीज़ें, ठीक। बायो गैस प्लांट गांव में बहुत काफ़ी लोगों के लगा हुआ भी होगा। एक पूरा प्रॉपर सेटअप तैयार किया जाता है, उसके अंदर रोज़ का जितना भी वेस्ट होता है, गोबर वगैरह वेस्ट होता है, उसको हम एक बहुत बड़ा एरिया होता है उसके अंदर डालते रहते हैं। वो धीरे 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 नीचे जाता है और उसमें गैस फॉर्म होती रहती है। फिर वो गैस जो होती है वो कंबस्टिबल होती है, यानी वो ज्वलनशील कह सकते हैं आप। उसका हम डायरेक्ट कनेक्शन करते हैं किचन में, जो कि हमारे खाना खाने के बनाने के इस्तेमाल में आता है, तो उसे हम बोलते हैं बायोगैस प्लांट। ये सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। अब आगे आते हैं, बात करते हैं नॉन कन्वेंशनल एनर्जी।
देखिए आप ये मत बोलिएगा कि मैं इनके प्रॉपर लिख के नहीं समझा रहा हूँ। देखिए लिखने का मैटर बहुत बड़ा हो जाएगा। जो चीज़ें समझाने की, ये चीज़ें समझाने की हैं, इसमें क्या मैं डायग्राम आपको बना के दिखा दूंगा या इसकी मैं क्या आपको डेफिनेशन दे दूँ। ये सिर्फ एक बार पढ़ने वाली चीज़ें होती हैं, इसमें से क्वेश्चन हालांकि कोई आए, कोई मुझे तो लगता नहीं है कि इसमें से कोई क्वेश्चन आएगा, लेकिन चैप्टर का टॉपिक आपको पता होना चाहिए कि थर्मल पावर प्लांट में क्या होता है, हाइड्रो पावर प्लांट में क्या होता है, फॉसिल फ्यूल किसे बोलते हैं, इस तरीके की चीज़ें। ठीक, नॉन कन्वेंशनल में आ जाता है जिन्हें हम हमेशा इस्तेमाल करते रहेंगे, जैसे आपका सोलर एनर्जी हो गया, इतना मैंने पूरा समझाया था आपको सोलर वाला, सोलर एनर्जी हो गया। और इसी को इस्तेमाल करके हमने कई सारी चीज़ें बना ली हैं, जैसे सोलर कुकर है, खाना बनाने के इस्तेमाल आता है, सोलर पैनल जिससे हम इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक पैनल होते हैं जिससे हम इलेक्ट्रिसिटी बनाते हैं, हीटिंग डिवाइस आ गए हैं, सोलर वाटर हीटर जो होते हैं, वो सारी चीज़ें। ठीक, और इससे हमने एक सोलर सेल भी बना लिया है, ये सिलेबस में नहीं है, बस बता रहा हूँ आपको, जो कि ये भी, इसका भी काम क्या होता है, ये भी अपना सो एक तरीके से पैनल टाइप होता है, तो ये क्या करता है, सोलर एनर्जी को आपका इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। ठीक है, तो ये था आपका नॉन कन्वेंशनल। इसके बाद छोटे छोटे टॉपिक हैं, मैं लिख के बता देता हूँ क्या है, उसमें समझाने का कुछ नहीं है। जैसे कि कुछ एनर्जी होती हैं जो हम सी से लेते हैं, यानी सागरों से लेते हैं। यहाँ लिख देता हूँ एनर्जी फ्रॉम सी, सी मतलब सागर जो होते हैं। आप बोलेंगे सागर से किस तरीके से लेते हैं, तो देखिए इस तरीके से लेते हैं, मैं समझाता हूँ आपको। टाइडल एनर्जी होती है, अगर आपने कभी समुद्र पे विजिट किया हो, किसी बीचेस वगैरह पे, तो आपने देखा होगा लहरें, मतलब लहरें तो एक वेव हो गई, वे वेव एनर्जी अलग होती है, ये टाइडल एनर्जी होती है। यानी कि कुछ समय बाद जो सी का लेवल होता है वो नीचे हो जाता है। जैसे ऐसे समझिए, एक तरफ सी हो गया ये पूरा, ठीक, ये आपका बीच है, ठीक, ये बीच हो गया। तो आप क्या देखते हो कि अभी पानी यहाँ तक आ रहा है, ठीक, यहाँ तक, जैसे ये चीज़ें। कुछ समय बाद ये धीरे धीरे यहाँ पहुँच जाता है। जितनी भी किनारे पर खड़ी हुई नाव वगैरह होती हैं वो नीचे दलदल से में आ जाती हैं। कुछ समय बाद ये प्रोसेस द्वारा होता है, ये पानी फिर से आगे हो जाता है, ठीक, फिर धीरे धीरे फिर पीछे होता है। तो ये प्रक्रिया चलती रहती है। उसमें क्या होता है, जो सी लेवल होता है, यानी जो सागर तट होते हैं उन पर क्या होता है, लेवल, पानी का लेवल ऊपर नीचे ऊपर नीचे चौबीस अड़तालीस घंटे में होता रहता है। ठीक, तो जब वो लेवल ऊपर और नीचे होता है उससे हम क्या करते हैं, एनर्जी लेते हैं। एनर्जी कैसे लेते हैं, जैसे कि आप ऐसे समझिए, एक ठीक, यहाँ पर आपका पूरा पानी रहता है इस तरीके से, ठीक। अब क्या होता है, जब पानी का लेवल यहाँ रहता है, जब लो टाइड होती है, और जब हाई टाइड होती है, जब पानी का स्तर बढ़ता है, तो जब पानी ऊपर आएगा तो सीधी सी बात है भाई पानी इधर को जाएगा। और यहाँ पर हम लगा के रखते हैं टरबाइन अपना। जब पानी इधर हाई टाइड होती है, पानी इसमें को मूव करता है तो टरबाइन घूमती है, टरबाइन घूमती है तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी बनती है। फिर धीरे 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 ये लेवल तक पहुंच जाता। अब क्या होता है, लो टाइड हुई भाई, पानी नीचे पहुंच गया, इधर का समुद्र वाली साइड का पानी नीचे, तो जो इधर पानी भरा हुआ था अब वो इधर को मूव करेगा। भाई नेचर है, नेचर का लॉ है कि पानी जब यहाँ पे भरा हुआ है तो इधर को निकलेगा, तो फिर जब ये इधर को निकलेगा तो टरबाइन फिर से घूमेगी। तो ये जब हाई टाइड होती है तो इधर को, जब लो टाइड होती है इधर का पानी इधर को, तो ये धीरे धीरे प्रक्रिया ऐसे ही चलती रहती है और उससे हम बिजली बनाते रहते हैं, ठीक। तो ये हमारी टाइडल एनर्जी होती है, ठीक है। इसी तरीके से हमारी होती है वेव एनर्जी। वेव यानी लहरें जो होती हैं समुद्र की, वो वो क्या होता है, वो उसमें जो हम लहरें देखते हैं किनारों पर आती हैं, उसमें हवा का बहुत योगदान होता है, यानी वो जो आती हैं वो हवा की वजह से आती हैं, ठीक। तो जो वो लहरें होती हैं उसकी स्पीड अच्छी खासी होती है, यानी कि उसके अंदर काइनेटिक एनर्जी होती है। बताया था मैंने, काइनेटिक एनर्जी वो होती है जो मोशन की वजह से होती है, स्पीड की वजह से होती है। तो जब वो वेव जब आती हैं, बड़ी बड़ी वेव्स आती हैं, चलती रहती हैं दिनों रात चौबीस घंटे वो वेव्स आती रहती हैं, तो उन वेव्स को हम क्या करते हैं, टरबाइन पर लगाते हैं। तो जब कोई भी लहर आती है तो क्या करती है, वो टरबाइन घुमाती है, और टरबाइन घुमाने का मतलब है इलेक्ट्रिकल एनर्जी, ठीक है। तो ये टाइडल एनर्जी तो होती है पानी के इस तरीके से सेटअप होता है, और वेव एनर्जी डायरेक्ट जो लहरें आती हैं, हर तीस चालीस सेकंड में लहर आती रहती है, उसको हम टरबाइन पर डालकर इलेक्ट्रिक एनर्जी बनाते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ होगी, इसी तरीके की चीज़ें होती हैं। जियोथर्मल मैंने आपको बता दिया। अब एक मेन चीज़ आ जाती है जिसको हम बोलते हैं न्यूक्लियर एनर्जी। मैं यहीं पर बता देता हूँ, यानी नाभिकीय बोलते हैं मेरे ख्याल से, न्यूक्लियर एनर्जी। देखिए न्यूक्लियर एनर्जी क्या होती है, नाभिकीय जिसे बोलते हैं, ये दो तरीके की हम, यानी कि <clears throat> पहले बता देता हूँ कि न्यूक्लियर एनर्जी क्या होती है। देखिए न्यूक्लियस एटम्स होते हैं, उसके अंदर न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है और उसकी खुद की एक एनर्जी होती है जिसे हम न्यूक्लियर एनर्जी बोलते हैं। भाई आप केमिस्ट्री पढ़ी होगी आपने तो आपको पता होगा ये जो एटम्स होते हैं, यूरेनियम, प्लेटिनियम, ये जितने भी होते हैं, हाइड्रोजन वगैरह, इनका एटम्स होते हैं, इनके न्यूक्लियस होता है जिसके चारों तरफ इलेक्ट्रॉन्स घूमते हैं। तो न्यूक्लियस के अंदर एनर्जीज होती है, हर न्यूक्लियस की, हर न्यूक्लियस की एक अलग एनर्जी होती है, अलग एनर्जी लेवल होता है, ठीक। तो उस एनर्जी को हम लोगों ने एज अ मतलब जो उसके अंदर की न्यूक्लियस एनर्जी होती है उसको हमने अपने हिसाब से कन्वर्ट करके या उसका इस्तेमाल करके अपने यूज़ के लिए बना लिया है, ठीक है। तो जो हम न्यूक्लियस से एनर्जी ले रहे हैं या हम न्यूक्लियस के खंडन से और विखंडन विखंडन से जो एनर्जी लेते हैं, निकलती है न्यूक्लियस से, वो हम एनर्जी को ऑब्टेन करते हैं और अपने हिसाब से उसे यूज़ करते हैं, ठीक है। तो देखिए इसमें दो आपने पढ़ा होंगे, न्यूक्लियर फ्यूज़न होता है और न्यूक्लियर फिजन होता है। तो देखिए न्यूक्लियर फिजन को हम बोलते हैं नाभिकीय विखंडन। इसमें हम क्या कर होता है, देखिए इसमें इस जो न्यूक्लियर फिजन होता है इसमें हम क्या करते हैं कि एक हैवी न्यूक्लियस को, एक हैवी न्यूक्लियस को हम छोटे-छोटे न्यूक्लियस में तोड़ते हैं, ठीक है। चलिए मैं दूसरे पेज पे बता देता हूँ। जो हमारा न्यूक्लियर फिजन होता है इसमें हम क्या करते हैं, हम लोग इसमें एक हैवी न्यूक्लियस होता है, ठीक, इसको हम तोड़ते हैं छोटे छोटों में, ठीक, ये भी स्मॉल न्यूक्लियस, फिर इसको हम और छोटे छोटे में तोड़ते हैं। तो जब ये टूटने की प्रक्रिया चलती है या ये जो रिएक्शन चलती है, चेन रिएक्शन जो चलती है, इसमें हम क्या करते हैं कि इसमें जब भाई केमिकल रिएक्शन हो रही है तो एनर्जी निकलेगी, ठीक, टूटने में और बनने में जो एनर्जी निकलती है, तो हम उस इसमें जब ये प्रोसेस करवाते हैं फिजन का, तो इसमें बहुत ही लार्ज अमाउंट में एनर्जी निकलती है, ठीक, उस एनर्जी को हम बोलते हैं न्यूक्लियर एनर्जी, ठीक।
न्यूक्लियर फिजन में हैवी न्यूक्लियस को छोटे छोटे न्यूक्लियस में स्प्लिट किया जाता है, तोड़ा जाता है और इस तोड़ने की प्रक्रिया के बीच में एनर्जी निकलती है। उस एनर्जी को हम अपने हिसाब से यूज़ करते हैं। उसका यूज़ क्या है मैं अभी आगे, आगे आपको बता दूंगा। तो ये हमारा न्यूक्लियर, एक तरीके की न्यूक्लियर एनर्जी है, ठीक। अब इसी में दूसरा आता है, मैंने अभी बताया था आपको, न्यूक्लियर फ्यूज़न, यानी कि नाभिकीय संलग्न बोलते हैं शायद, संलग्न मतलब आप देख लीजिएगा हिंदी में क्या बोलते हैं इसे, संलयन बोलते हैं, गलत हो तो देखिए देख लीजिएगा। मतलब इसमें क्या होता है, फ्यूज होते हैं दो छोटे न्यूक्लियस को या दो या दो से ज़्यादा छोटे छोटे न्यूक्लियस को, जैसे ये दो तीन न्यूक्लियस हो गए, इसको हम एक जगह हैवी न्यूक्लियस बनाते हैं, यानी कि फिजन से उल्टा। इसमें क्या कर रहे थे हम, हैवी को छोटे छोटे में तोड़ रहे थे, इसमें छोटे छोटे को एक बड़े कर रहे हैं। तो इसमें भी क्या होता है कि इसमें भी एक बहुत बड़ी अमाउंट में एनर्जी निकलती है, जिसे हम न्यूक्लियर एनर्जी बोलते हैं, ठीक। अब इस न्यूक्लियर एनर्जी का हम क्या करते हैं यूज़, इसका भी हम बिजली बनाने के लिए करते हैं। जो आपने न्यूक्लियर पावर प्लांट देखे होंगे, एटम बॉम्ब, एटम बॉम्ब बोलते हैं जिसे, वो है एक तरीके से वही समझ लीजिए। एटम बॉम्ब में तो अनकंट्रोल चैन होती है, यानी कि वो एक बार शुरू हो गई चैन रिएक्शन, उस पर किसी का कोई कंट्रोल नहीं रहता, इसलिए काफ़ी भयानक उन बॉम्ब को कहा गया है, ठीक। और जो न्यूक्लियर पावर प्लांट में भी सेम वही रिएक्शन होती हैं, लेकिन उसमें क्या है कि हम उसे कंट्रोल कर सकते हैं। वो इस तरीके से की जाती है कि हम उस हमारा उस पर कंट्रोल हो। तो जैसे आपने न्यूक्लियर पावर प्लांट में क्या होता है, यू टू यूरेनियम का होता है, इसको हम तोड़ते हैं, छोटे छोटे न्यूक्लियस में तोड़ तोड़ लेते हैं। और इसमें क्या है कि जब हम तोड़ते हैं हैवी अमाउंट हीट एनर्जी निकलती है, हीट एनर्जी वो निकलती है। फिर हम उस हीट एनर्जी का यूज़ करते हैं स्टीम बनाने में, ठीक। भाई बॉयलर्स होते हैं, इस पानी पानी से स्टीम बनाते हैं, वो वाली स्टीम ही है। फिर इस इस स्टीम को हम टरबाइन पर डालते हैं। टरबाइन के बाद वो एनर्जी हमारी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है। आगे समझ में? तो ये जो होता है प्रोसीजर, ये तो हमारा होता है न्यूक्लियर पावर प्लांट में, इसे हम कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक। लेकिन जो बॉम्ब वगैरह बनाए जाते हैं, विस्फोटक वगैरह बनाए जाते हैं, उस पर हमारा कोई कंट्रोल नहीं होता, इसलिए वो इतना ज़्यादा नुकसान करते हैं, ठीक। इसमें कुछ नहीं, इसमें फ्यूज़न में छोटे छोटे को ऐड किया जाता है और फिजन में हैवी न्यूक्लियस को छोटे छोटे न्यूक्लियस में तोड़ा जाता है, ठीक है। चलिए, आगे देख लेता हूँ कुछ है तो नहीं, जी नहीं। तो इस चैप्टर में आपका यही था। एक बार फिर से बता देता हूँ कि हमने इसमें क्या पढ़ा आज। आज के चैप्टर में हमने सोर्सेज ऑफ एनर्जी पढ़ी, यानी ऊर्जा के स्रोत पढ़े, रिन्यूएबल सोर्सेज नवीकरणीय स्रोत और नॉन रिन्यूएबल यानी अनवीकरणीय स्रोत। ठीक है, उसके अंदर मैंने आपको सारी चीज़ें बताई थी, प्लूरलिटी अर्थ के अर्थ की एनर्जी क्या होती है, विंड एनर्जी, ये सारी चीज़ें बताई थी। इसके बाद हमने फ्यूल पढ़ा। फ्यूल का मैंने बता दिया आपको कि किस तरीके से फ्यूल होता है, किसे हम फ्यूल बोलते हैं। फिर पारंपरिक स्रोत यानी कन्वेंशनल सोर्सेज ऑफ एनर्जी पढ़ी, fossil fuel, thermal power plant, hydro power plant, biomass भी बताया। फिर उसके बाद नॉन कन्वेंशनल सोर्सेज क्या होती हैं वो मैंने आपको बता दी। टाइडल एनर्जी, वेव एनर्जी, जो कि एनर्जी हम सी से यूज़ करते हैं, सी से लेते हैं मतलब वो। और इसके बाद मैंने आपको न्यूक्लियर एनर्जी यानी न्यूक्लियर फिजन, विघटन और संलयन, संलयन वो बता दिया। ठीक, तो इस चैप्टर में देखिए यही था Work Energy Power. इससे ज़्यादा और इससे डीप शायद ही आपको कोई पढ़ाए, और इससे ज़्यादा आपको पढ़ना भी नहीं है, क्योंकि इस एनर्जी में, इस चैप्टर में इससे ज़्यादा कुछ है भी नहीं। बस कोई आपको अगर आप देख रहे हो कि वीडियो कई कई घंटे की वीडियो है तो देखिए उसमें न्यूमेरिकल आ जाते हैं और उसमें डेरिवेशन आता है। डेरिवेशन से आपका कोई लेना देना नहीं है। ठीक, आपको सिर्फ ये पता होना चाहिए, जैसे ये एनर्जी है तो आपको ये पता होना चाहिए कि इसकी ये क्या होती है, यानी डेफिनेशन क्या होती है, एसआई यूनिट क्या होती है, सीजीएस यूनिट क्या होती है। ठीक है, काइनेटिक एनर्जी में आपको पता होना चाहिए काइनेटिक एनर्जी किसे बोलते हैं, क्या फॉर्मूला होता है, इस तरीके से। तो कहने का मतलब, और आपके जो न्यूमेरिकल आएंगे वो डायरेक्ट न्यूमेरिकल आएंगे, जैसे आपको सारी चीज़ें दे देगा। काइनेटिक एनर्जी में कोई एक छोटा सा न्यूमेरिकल बना के दे देंगे कि उसका मास ये है, वेलोसिटी ये है, काइनेटिक एनर्जी निकालिए। ये जो न्यूमेरिकल होंगे ये मैं आपको बाद में कराऊंगा, ऐसा नहीं है मैं नहीं कराऊंगा, मैं भी आपको कराऊंगा, लेकिन वो तब कराऊंगा जब हम सारे चैप्टर से पूरा कंप्लीट कर लेंगे। तो उसके बाद क्या है, मिक्स न्यूमेरिकल करेंगे, एक एक चैप्टर के अच्छे खासे न्यूमेरिकल करेंगे, जो कि एक भी न्यूमेरिकल छूटे ना। तो ये सारी चीज़ें इस चैप्टर में थी। अगर आपको ये चैप्टर लगा हो कि भाई मैंने एक अच्छी खासी मेहनत की है इस वीडियो को बनाने में, इस आपको समझाने में, तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और जाते जाते एक बात और कि अगर यू आप Head Operator की तैयारी कर रहे हैं तो बाकी वीडियोस भी डलती रहती हैं, रोज़ की दो तीन वीडियो आती हैं, संडे में वीडियो नहीं डलती है। ठीक है, तो आप चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर वो देख सकते हैं। और दूसरी बात मैं रिक्वेस्ट करता हूँ आपसे, प्लीज़ आप उससे जुड़ जाइए। एग्ज़ाम जो आप हमारा टेलीग्राम पर exam status UP sorry UPP head operator के नाम से जो ग्रुप है उससे जुड़ जाइए, उसमें आपको मटेरियल मिलता रहता है, पीडीएफ मिलती रहती है। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद।